तो कैसे हैं आप सब? I hope you guys all well. आज भी इस वीडियो में बॉलीवुड के कुछ न्यू अपडेट के बारे में हम बात करने वाले, जैसे Lal Singh Chadha मूवी का एक छोटा सा अपडेट सामने आया वो बताने वाला हूँ। एंड उदित नारायण का बेटा Aditya Narayan, उन्होंने कोरोना पॉजिटिव होने के बाद उसका भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम हुआ था, तो इसके बारे में उन्होंने कुछ बातें बताया, क्या बताया वो अपडेट देने वाला हूँ। एंड फाइनली इंडियन हिस्ट्री में सबसे ज्यादा बजट की मूवी अब Prabhas के हाथ में, उन्होंने उसका अपकमिंग दो बिग बजट मूवी का बजट उन्होंने बताया, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर ये चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब के बिना कहीं मत जाना, क्योंकि ऐसी पूरी इंडियन फिल्मी दुनिया की हर खबरें, न्यू गॉसिप्स, जो भी अपडेट सामने आते मैं ऐसी ही कवर करते रहता हूं, तो चैनल के साथ बने रहना। So let's talk about Lal Singh Chadha. तो Lal Singh Chadha की शूटिंग रिज्यूम हुआ था दिल्ली में, जहां पे पहले आमिर खान ज्वाइन किया था इस मूवी में, और उसके बाद सितंबर की लास्ट वीक में करीना कपूर भी इस फिल्म में ज्वाइन किया था। एंड रिसेंट जो अपडेट सामने आया कि काल करीना कपूर खान उसका Lal Singh Chadha मूवी की पूरा शूटिंग खत्म कर चुका है। एंड ये उसके इंस्टाग्राम अकाउंट में उन्होंने पोस्ट करते हुए बताया, उन्होंने पोस्ट में बताया ये कोरोना पैंडेमिक के अंदर शूट करना बहुत ही टफ था एंड पूरी टीम जिस तरह से उनको सपोर्ट किया, इसी वजह से उन्होंने ये काम कंप्लीट कर पाया। इनफैक्ट आमिर खान को भी उन्होंने स्पेशली thanks कहा। चलिए अपने एक स्टोरी के बारे में बात करते। उदित नारायण की बेटा Aditya Narayan, जिन्होंने काफी रियलिटी शो में एंकर किया, गाने भी गाते, इनफैक्ट कुछ फिल्मों में भी काम किया, तो वही Aditya Narayan जब कोरोना पॉजिटिव हुआ था तो उसका बहुत ही फाइनेंशियल प्रॉब्लम हुआ था। उन्होंने रिसेंटली एक इंटरव्यू में कहा कि अगर हमारी गवर्नमेंट पूरी लॉकडाउन को एक्सटेंडेड करते थे तो और भी थोड़ा प्रॉब्लम में फंस जा सकते थे Aditya Narayan. उन्होंने और भी बताया जितने सारे पैसे उन्होंने सेविंग्स करके रखा था सब पैसा ये कोरोना की वजह से खत्म हो गया था। बस उसकी बैंक अकाउंट में अठारह हजार, ओनली अठारह हजार रुपये लास्ट में था, और भी जितना सारे पैसा था सब कोरोना की वजह से खत्म हो गया था। इनफैक्ट अक्टूबर के अंदर अगर कोई भी काम उसको नहीं मिलता तो शायद उसका बाइक सेल करना पड़ता था। तो दोस्तों आप लोग सोच ही सकते हो कि कोरोना के अंदर बस आम आदमी नहीं, बड़े बड़े सेलिब्रिटी भी फाइनेंशियल क्राइसिस में पड़ा था। चलिए अपने एक स्टोरी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों इंडियन हिस्ट्री में सबसे ज्यादा बजट की फिल्म अब Prabhas के हाथ में, जब से बाहुबली फ्रेंचाइजी शुरू हुआ और उसके बाद शाहो फिल्म जब से सामने आया तो बिग बजट फिल्म में Prabhas रहेगा ही रहेगा। अभी Prabhas के हाथ में दो बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट है, एक तो Adi Purush है और दूसरा नाग अश्विन के साथ एक साइंस फिक्शन मूवी। एंड कुछ न्यूज़ पोर्टल के थ्रू खबर सामने आया कि इंडियन फिल्म हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा बजट की फिल्म होने वाले हैं। एंड आप लोगों को पता है कि Adi Purush फिल्म का प्रोड्यूस कर रहा है टी सीरीज, तो टी सीरीज वालों ने बताया कि इस फिल्म के पीछे चार सौ करोड़ से भी ज़्यादा पैसा लगाना पड़ेगा, जो कि बहुत ही एक हाई बजट है। तो Saif Ali Khan तो इस फिल्म के अंदर है और कुछ दिन पहले एक खबर सामने आया था कि अजय देवगन भी इस फिल्म के साथ जुड़ने वाले। तो वही गुलशन कुमार जो कि टी सीरीज का ओनर, उन्होंने बताया कि बाहुबली का रिकॉर्ड शायद तोड़ सकता है Adi Purush. एंड अगर दूसरी साइड देखा जाए तो नाग अश्विन की वो साइंस फिक्शन मूवी वो भी चार सौ करोड़ से भी ज़्यादा पैसा लगा रहा है, जिस फिल्म में दीपिका पादुकोण है। इनफैक्ट कुछ दिन पहले मैं एक खबर आप लोगों को बताया कि अमिताभ बच्चन भी जुड़ने वाले, तो आप लोग सोच ही सकते हो कितना बिग बजट होने वाले हैं ये दो दो मूवी। तो दोस्तों अब जब भी हाई बजट की फिल्म होगा तो उसमें तो Prabhas होगा ही होगा। Let's see कब तक ये दो फिल्म रिलीज होगा एंड हम देख पाएंगे। तो दोस्तों कैसा लगे ये सब न्यू न्यू बॉलीवुड अपडेट सुन के ज़रूर बताना आपकी फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में, और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब के बिना कहीं मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।